हम लोग अपने लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं। बहुत अच्छे आप लोगों के परिणाम हैं सर। जितना बेहतर आप लोग ट्रेड्स को समझ रहे हैं, लर्निंग आपकी इतनी बेहतर चल रही है और उसके अकॉर्डिंग आपके ट्रेड प्लान्स अभूतपूर्व सर। इतने बेहतर अगर आप परिणाम देते रहेंगे तो यकीन मानिए जितना मुझसे हो सकेगा उतना मैं आपके लिए करने के लिए तैयार हूँ। बस आज इसी पॉजिटिव अप्रोच के साथ सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। बैंक निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम पे कल के session में हम लोगों ने एक पॉइंट को डिस्कस किया था कि प्राइस में अगर कोई मदर बेबी कैंडल बन गया है, मदर बेबी कैंडल बनने का मतलब है कि एक बड़े बॉडी साइज कैंडल के अंदर एक दूसरे मिडिल कैंडल का अगर फॉर्मेशन हो जाए, ध्यान दीजिए, अगर इसी कैंडल का फॉर्मेशन इस बॉटम के पास हो जाता या बिल्कुल एकदम टॉप के पास हो जाता तो प्राइस वहीं रुकता है या फिर यहाँ रुकता है, ठीक है। लेकिन जब मिडिल के आसपास हो जाए ना, इस पूरे कैंडल के बीच के स्तर पे कहीं होना चाहिए लगभग लगभग, तो फिर प्राइस चार से पाँच ट्रेडिंग session उस रेंज में निकालता है। ये बड़ा यूजुअल कंडीशन है, ये हर बार होता है। जैसे ये कैंडल इतना बड़ा बन गया था सर, अब ये नेक्स्ट कैंडल की क्लोजिंग इस बिल्कुल कैंडल के बीच में हो गई, तो तीन तीन छः सात आठ session प्राइस ने यहाँ पर निकाले, आठ session इस रेंज के अंदर निकाले, ठीक है। यहाँ पर ये एक बॉडी साइज कैंडल, अगला कैंडल इसके मिडिल में बन गया सर, तो इस हाई और इस लो के बीच में देखिए तीन तीन छः सात आठ नौ सेशंस प्राइस ने निकाले, ठीक है। ये देखिए एक बॉडी साइज कैंडल यहाँ पे बन गया, एक इनसाइड कैंडल यहाँ पे बड़ा बन गया। तो अब देखिए इसी हाई के पास मैंने क्या बताया, अगर हाई के पास बनता है तो फिर वहीं निकलते हैं सेशंस, लो के पास बनेगा तो वहाँ निकलेंगे, ठीक है। तो ये एक आइडेंटिफिकेशन है किस बात का, नो मोमेंटम का। नो मोमेंटम का मतलब हुआ कि आपको समझना चाहिए एज अ ऑप्शन बायर या फिर ऑप्शन सेलर, आपकी एक अप्रोच होनी चाहिए कि देखिए सेलर तो है कि बाजार कहीं नहीं जाएगा तो भी मुनाफा कर लेगा, बायर के लिए मोमेंटम बहुत ज़रूरी होता है। जो आप लोग बाइंग करते हैं या डेबिट स्प्रेड्स बनाते हैं, आप लोगों के लिए मोमेंटम बहुत ज़रूरी है। रेशियो स्प्रेड्स ले रहे हैं तो भी ज़रूरी है, डैंगलर तो भी ज़रूरी है, हर तरीके से आप कोई भी हेजिंग का पोजीशन लेंगे ज़रूरी है, ठीक है। तो वहाँ पर ट्रेड करने के लिए क्या है, आपको मोमेंटम चाहिए। मोमेंटम कब आएगा, जब मैंने बता दिया कि इक्यावन सात सौ साठ से लेकर एक पचास दो सौ की ये जो रेंज है, इक्यावन आठ सौ और पचास दो सौ, इस रेंज में जब तक market है तब तक कोई मोमेंटम नहीं, ठीक है। ये डेली टाइम फ्रेम का एक कैंडल है, जब तक इस रेंज में market है तब तक कोई मोमेंटम नहीं है। इसका मतलब है कि आपको अपनी एग्रेसिव पोजीशन तभी प्लान करनी चाहिए जब बाजार इस रेंज को तोड़कर बाहर निकलेगा, ठीक है। अब दूसरे पॉइंट पर आते हैं। इस पूरे मोमेंट, इस कैंडल में पूरा मोमेंटम तो नहीं है, लेकिन क्या ये प्राइस जहां ये कंसोलिडेशन चलेगा इससे ये तय हो जाएगा कि प्राइस स्ट्रांग है या वीक है, ये बिल्कुल कंफर्मेशन मानिए कि तय हो जाएगा इस स्तर पे, इस रेंज के अंदर। अभी इसके नीचे इस स्तर पे क्या है वो नहीं कह रहे, इस रेंज में अभी प्राइस स्ट्रांग है या वीक है, ये कंफर्मेशन हो जाएगा। कैसे? Rejection from buyer side, rejection from seller side, positive negative consolidation. अगर मैं अभी आपसे पूछूं और अगर आप हमारे रेगुलर स्टूडेंट हैं, लगातार चीज़ों को सीख रहे हैं, रेगुलर लर्नर हैं, तो आपको पता होगा कि ये जो कैंडल का फॉर्मेशन रिसेंटली कर रहा है ना, इसको हम बोलते हैं नेगेटिव कंसोलिडेशन।
नेगेटिव कंसोलिडेशन का मतलब क्या हुआ? दो पॉइंट्स को जरा बहुत ध्यान से समझिए। अगर एक प्राइस अभी गिरते हुए, बहुत ध्यान से सुनिए, ये एक सपोर्ट एरिया है, हज़ार रुपए का भाव है सर, थाउजेंड रुपीज़ का प्राइस, और यहाँ से अभी अभी प्राइस चलकर गया और जो हाई लगाकर आया वो लगाकर आया चौदह सौ के। इससे एक बात तो तय हो गई कि हज़ार से चौदह सौ गया तो हज़ार रुपये एक खरीदार का समय है, टाइम है, यहीं पर उसने खरीदारी की थी, यही उसकी रेंज है हज़ार रुपये के आसपास की, ठीक है। अब प्राइस जब इस हज़ार रुपए के पास लौट कर आया तो हज़ार रुपए के पास जैसा भाव दिखेगा उसी से स्ट्रक्चर तैयार होगा कि क्या चल रहा है भाव। इसके अलावा कोई दूसरा तरीका है क्या जानने का? नहीं है, ठीक है। अब हज़ार रुपए के खरीदार जैसा यहाँ पर अपना व्यवहार दिखाएंगे, जैसा आपके सामने बिहेवियर रिप्रेजेंट होगा, वैसा ही तो प्राइस का नेक्स्ट मोमेंटम होगा। अब हो क्या रहा है, आपकी रेंज है, आपने पिछली खरीदारी हज़ार रुपए पे की थी सर, और आपका यहाँ पर पोजीशन लाते लाते क्या हुआ, ग्यारह रुपए से ग्यारह सौ रुपए से एक कैंडल बना और जो हज़ार रुपए, इस session को जो लास्ट तक देखेगा बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, हज़ार रुपए तक गिर कर आया है, ठीक है, थाउजेंड रुपीज़ तक डाउनफॉल हुआ है, ग्यारह सौ से गिर कर आया। इसका मतलब है लास्ट सेलिंग प्राइस है ग्यारह सौ और यहाँ पर पिछला बाइंग प्राइस है हज़ार रुपया। खरीदार बैठे थे हज़ार रुपए पे और अभी आखिरी रिसेंट जो सेलर बैठा है वो बैठा है ग्यारह सौ पे। अब अगर इन खरीदारों को अपनी पोजीशंस पे कोई खतरा दिखे इस रेंज के पास, तो ये क्या करेंगे? पहला काम करेंगे कि अपनी आखिरी खरीदारी हज़ार रुपए पे थी, तो पहला इनका जो अप्रोच होगा वो होगा प्राइस में पॉजिटिव थॉट के साथ सामने चीज़ों को रखना, कि रिटेलर को ये लगे कि वो खरीदारी कर सकता है इस प्राइस में, बायर्स स्ट्रांग है। कैसे लगेगा उनको? तो पहला तरीका होगा कि सबसे पहला काम आखिरी बिकवाल के ऊपर जाके भाव को खड़ा कीजिए, कि आपका जो आखिरी लास्ट बाइंग प्राइस है वो है हज़ार रुपए, तो अगर हज़ार रुपए के पास भाव रुक रहा है तो आप क्या ही खाक खरीद रहे हैं, वो तो सेलर की पोटेंशियल है कि वो प्राइस को आपके बाइंग एरिया के पास रोक रहा है। और बायर का पोटेंशियल ये है कि सेलर अगर अब प्राइस से शॉर्ट करते हुए आया है तो कम से कम उसके आखिरी सेलिंग के प्राइस के ऊपर भाव को खड़ा रखिए। तो ये एक पॉजिटिव माइंडसेट हमारी तरफ डिलीवर करता है, रिटेलर्स की तरफ, हम जैसे traders की तरफ जो समझदार हैं बाजार में। आप भी बहुत समझदार हो गए हैं सर, है ना, ट्रेड करते करते। तो पॉजिटिव कंसोलिडेशन क्या है? लास्ट सेलिंग के अब अगर प्राइस कंसोलिडेट कर रहा है तो वो है पॉजिटिव कंसोलिडेशन। अगर आखिरी खरीदारी आपने ग्यारह सौ पे की, बिकवाली, आखिरी सेलिंग की है सेलर ने ग्यारह सौ पे और प्राइस आया हजार रुपया, ये तो बाइंग का रेंज है ना सर, यहां से खरीदारी होके ग्यारह सौ के ऊपर भाव को रोकना चाहिए अगर अच्छा खरीदार है तो। और अगर अच्छा खरीदार नहीं है तो, तो वो खरीदने की कोशिश तो करेगा, लेकिन सेलर ग्यारह सौ के ऊपर प्राइस को निकलने नहीं देंगे और कोशिश करेंगे प्राइस को रोका जाए नियर बाई थाउजेंड।
और जब तक प्राइस हज़ार के ग्यारह सौ के ऊपर अगर नहीं रुक रहा है और हज़ार और ग्यारह सौ की रेंज में रुक रहा है, इसका मतलब है ये एक कंसोलिडेशन रेंज है जिसको हम नेगेटिव कंसोलिडेशन कह रहे हैं कि सेलर्स ज़्यादा एग्रेसिव दिख रहे हैं। बायर्स यहाँ पे पिछली बार बहुत डोमिनेशन के साथ चौदह सौ तक ले गए थे भाव को, लेकिन इस बार क्या है, सेलर्स लगता है ज़्यादा बेच रहे हैं क्योंकि वो अपने आखिरी बिकवाली के भाव को भी सेफ रखे हुए हैं और प्राइस में क्या कर रहे हैं, बायर्स की रेंज के पास रोक रहे हैं। और सपोर्ट एरिया के पास यही एक्शन काम आता है कि प्राइस अपने लास्ट स्विंग हाई को ब्रेक करने से पहले पहले प्राइस को कंसोलिडेट कराए और इस सपोर्ट को कोई रिस्पेक्ट ना दे, बस रोके रहे, जितना यहाँ डिमांड पड़ी उसको काटते हुए लो ब्रेक करा दे। कंसोलिडेशन नियर बाई सपोर्ट मैंने पिछले session में आपको बताया कल के session में कि प्राइस अगर कंसोलिडेट करता है अपने सपोर्ट एरिया के पास, वो एक शॉर्ट सेलिंग का प्राइस है, वहाँ से दोबारा बाजार में दबाव बन रहा है और गिरावट हो सकती है। अभी बताइए, लास्ट बाइंग प्राइस, प्राइस गिरा और ये आपके लास्ट बाइंग प्राइस थे, ये यहाँ पे ये आप खरीदारी करके यहाँ से आपने मोमेंटम दिया और प्राइस को लेके गए कहाँ, चौवन चार सौ के पास। ठीक है, अब आप यहाँ से गिरावट करते हुए नीचे आ रहे हैं डाउनफॉल के साथ और आपने जो लो लगा दिया वो लगा दिया है चौवन दो सौ पचास के पास और आखिरी लास्ट सेलिंग प्राइस जो आपका है वो है इक्यावन सात सौ पचास, सात सौ आठ, इक्यावन आठ सौ राउंड फिगर। पहली कैंडल बायर जो क्लोज करा पाए उनका लास्ट बाइंग प्राइस जो है वो है ये इक्यावन तीन चार पचास चार सौ और क्लोज हुआ है ये कैंडल आप देखिए तो इक्यावन हज़ार के पास, पचास चार सौ से छः सौ पॉइंट, ठीक बात है। आज बायर्स कोशिश कर रहे थे प्राइस को लास्ट सेलिंग प्राइस के ऊपर रखा जाए, कोशिश कर रहे थे। सेलर्स ने क्या किया, अपनी पोजीशंस को सेव किया और क्लोजिंग दोबारा इक्यावन हज़ार कराया। जहाँ कल आप खरीद कर लाए थे, आप और खरीदारी करके ऊपर जा रहे थे, सेलर्स दोबारा लेके उसी जगह प्राइस को लाके खड़ा कर दिए। मतलब सेलर अपनी रेंज इक्यावन आठ सौ पर एग्रेसिव है और बायर का एग्रेसिव बिहेवियर यहाँ से दिख तो रहा है कि प्राइस में उन्होंने खरीदारी की, लेकिन वो सस्टेन नहीं करा पाए, दो कैंडल्स के फॉर्मेशन हो गए नेगेटिव। अब अगली दो तीन कैंडल अगर और इसी रेंज में बनती हैं तो प्राइस में देखेंगे क्या बिहेवियर है। अभी तक का रिसेंट market सिनेरियो अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको बोलूंगा ये एक नेगेटिव कंसोलिडेशन का अप्रोच है कि सेलर अपने लास्ट सेलिंग प्राइस से प्राइस को गिराता है और नीचे क्लोज कराता है और ये रिजेक्शन फ्रॉम सेलर साइड, भाव चला के ऊपर ले गए, सेलर ने बेचकर नीचे क्लोज करा दिया। ये क्या है, rejection from seller side, rejection from seller side कि सप्लायर बेच रहा है सर। ठीक है, समझ में आया इतना सा पॉइंट। अब ये जो कैंडल है और ये जो कैंडल है इसको हम कहते हैं सेलर्स एग्रेसिव बिहेवियर कैंडल। मतलब अब इस तरीके के फॉर्मेशन के बाद ये जरूरी नहीं है कि प्राइस यहाँ पर चार session और निकाले, निकाल सकता है जब तक ये लो ब्रेक नहीं होते तब तक प्राइस चाहे तो जितना चाहे कंसोलिडेशन करे। लेकिन जब इस तरीके का बिहेवियर, जैसे आज के कैंडल का फॉर्मेशन, इस कैंडल का फॉर्मेशन, ऐसे बिहेवियर जब आपको प्राइस में दिखने लगे तो समझ लीजिए वो सेलर्स का एग्रेसिव बिहेवियर है। और इसी तरीके का इसका जस्ट अपोजिट प्राइस एक्शन जब आपको बाजार में दिखने लगे तो समझिए बायर्स का एग्रेसिव बिहेवियर है। इसको हम कहते हैं प्राइस में दो गुनी खरीदारी करना या प्राइस में दो गुनी बिकवाली करना।
क्या मतलब है? अभी मेरे अकाउंट में पैसा है सर थाउजेंड सी आर, हज़ार करोड़ रुपया। नहीं सर, किसी के पास नहीं सर, मजाक कर रहा हूँ, हज़ार करोड़ रुपए है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं खुद को इंस्टीट्यूशन मान लेता हूँ, थोड़ा सुख मिलता है सर मानकर। हज़ार करोड़ के आसपास पैसा है, ठीक है, मैं एज अ इंस्टीट्यूशन काम कर रहा हूँ। उस समय पर क्या हो कि पहली बिकवाली मिसी, मेरी किसी भाव में सौ रुपए पे हो और उसके इंपैक्ट से भाव पचानवे रुपए तक गिर कर आए, ठीक है। अचानक से कोई खरीदार आए और पचानवे रुपए से खरीद कर भाव को दोबारा सौ रुपए पे लाके खड़ा कर दे, तो मैं सोचूंगा कितना ही अग्रेसिव सर बायर है। अभी तो मैंने 200 करोड़ की खरीदार बिकवाली की थी, 800 करोड़ रुपया मेरा पेंडिंग रह गया था, और देखिए उसने दोबारा खरीदारी करके दोबारा मतलब 200 करोड़ के आसपास से खरीदारी उसने कुछ कम की होगी, क्योंकि मैंने सौ रुपये पे बेचा था, उसे खरीदने का मौका मिला पचानवे पे, तो उसने वन एट्टी सी आर के आसपास कर ली होगी खरीदारी। तो इतना बड़ा एक सेलर को देखते हुए, मेरी इतनी बड़ी क्वांटिटी के डाउनफॉल को देखते हुए, इतनी बड़ी बिकवाली को देखते हुए ये बायर डरे नहीं, खरीद के भाव को कहाँ ले आए, सौ रुपए पे ले आए। तो मेरे पास अभी एट हंड्रेड सी आर अकाउंट में रेस्ट अमाउंट पड़ा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं देखूंगा कि इस बायर की एबिलिटी कितनी है, अभी रोक देते हैं। सौ रुपए का मेरा पहला प्राइस है, अब ये बायर अगर प्राइस को 110 तक ले जाए, ले जाएगा तो मैं दूसरी क्वांटिटी सेल करूंगा तो मेरा एवरेज प्राइस 105 हो जाएगा, और इस बायर का जो यहाँ पर एक्यूमुलेशन है उसका इंपैक्ट भी खत्म होगा, फिर हमको 110 से जो मोमेंटम मिलेगा वो बड़ा मोमेंटम होगा, जो अभी अभी प्राइस में बायर्स ने किया। सेलर्स ने क्या किया, यहाँ पे वो लगातार बिकवाली कर रहे थे तिरपन दो सौ पे, प्राइस को आप ले आए उनचास सात सौ, और उनचास सात सौ पे बायर्स ने क्या किया, खरीदारी की शुरुआत कर दी। इतनी बड़ी अग्रेसिव सेलिंग, जब प्राइस इतनी तेजी से गिरते हुए नीचे आ रहा हो और आपने खरीदारी करके भाव को फिर वहीं पहुंचा दिया। अब बायर क्या कर रहा है, सेलर क्या कर रहा है, आपको मौका दे रहा है, आप उसके लास्ट सेलिंग प्राइस पे रुके नहीं, वो रोक नहीं रहा है, अब वो अपनी क्वांटिटी को रेस्ट कर रहा है, अपने पैसे को बचा के रख रहा है। वो देख रहा है कि आपने जो निचले स्तर पे खरीदारी की उसका इंपैक्ट कहां तक जाएगा, और जो उसका लास्ट सेलिंग प्राइस है बावन नौ सौ तिरपन हजार, अब उसको बेचने का मौका मिल गया चौवन तीन सौ पे, तो उसने और एग्रेसिव सेलिंग की, तो पिछली बार से बड़ी गिरावट। तो ये एक सेलर्स का एग्रेसिव बिहेवियर है। यहां से यहां तक टाइम विद प्राइस के कॉन्सेप्ट में हम लोग क्लास में सीखते हैं इस कॉन्सेप्ट को कि यहां से यहां तक total number of candles downfall में कितनी लगी है, देखिए जरा, यहां से यहां तक टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स यहां पे देखें तो 22, 23, 24 कैंडल्स का फॉर्मेशन है, राउंड फिगर 24 कैंडल मान लेते हैं। यहां से यहां तक टोटल डाउनफॉल में कितना कैंडल्स का फॉर्मेशन है, सिक्स कैंडल का फॉर्मेशन है। तो पिछली बार सेलर्स ने तिरपन हजार से बेचकर ये लो लगाए थे, अब की बार चौवन पांच सौ से, पिछली बार से ज्यादा बिकवाली टाइम हो गया वन फोर्थ, एक चौथाई समय रह गया। तो पिछली बार से सेलर ज्यादा एग्रेसिव क्यों है, क्योंकि उसने स्मार्ट मूव किया है। वही स्मार्ट मूव की बात मैं कर रहा हूं कि प्राइस में क्या किया जाए कि सौ रुपए पर बिकवाली हो और प्राइस आ जाए पचानवे रुपया, मैंने बेचा सर दो सौ करोड़ से, हजार करोड़ था मेरे पास, और फिर प्राइस में पचानवे रुपए पे इतनी बड़ी बिकवाली को देखकर कोई सेलर डरा नहीं, वो खरीद कर प्राइस को सौ रुपया ले आया। तो मेरा स्मार्ट मूव पहला तो ये है कि प्राइस में इसका इंपैक्ट खत्म हो जाने दें, 105, 106, 108, 10 जहां तक जाएगा, फिर मैं शॉर्ट करूंगा तो इसका इंपैक्ट भी खत्म हो जाएगा, फिर नीचे प्राइस आएगा तो हमको बड़ा पैसा मिलेगा और हमारी क्वांटिटी भी एवरेज हो जाएगी, तो मुझे किसी बायर से फाइट नहीं करना होगा।
क्लियर हुई बात? लेकिन अगर इसकी जगह पहली बार हम इतनी बड़ी सप्लाई दे चुके हों और दोबारा प्राइस में 95 के प्राइस पर सेलर खरीद, बायर खरीदारी करने लगे, अब हम दो बार प्राइस में बिकवाली कर चुके हैं और हमारे पास अभी रेस्ट अमाउंट फिर पड़ा है 600 सीआर, तो अब हम क्या करेंगे? एग्रेसिव बिहेवियर। क्या अब की बार अगर आप पचानवे रुपए पे खरीदारी करके भाव को लेके गए अट्ठानवे रुपए, जो कि मेरा लास्ट सेलिंग प्राइस है, तो अब मैं आपको मौका नहीं दूंगा कि आप प्राइस को और लेके जाएं, क्योंकि मेरा लास्ट सेलिंग ऑर्डर अब प्राइस पर पड़ा है। तो मैं क्या करूंगा, सत्तानवे रुपए से जो मैं पचानवे रुपए तक भाव को लाया था, आप दोबारा सत्तानवे रुपए लेके जाएंगे, मैं दोबारा वहीं पर 100 करोड़ की बिकवाली करूंगा और प्राइस को दोबारा पचानवे तक लेकर आऊंगा। ये पूरा प्राइस की अप्रोच समझा रहा हूं। जितना आप लोग स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट एसएमसी सीखते हैं ना, एक पॉइंट इससे बाहर नहीं जाएगा, बस समझाने का समझने का आपका तरीका अलग है बस। और ये जो लॉजिकल अप्रोच मैं आपके सामने रख रहा हूँ ना सर, यकीन मानिए ऐसे ट्रेड करते करते हम लोगों को बहुत समय हुआ और यही साइकोलॉजी के साथ हम लोग बढ़ते जा रहे हैं, लगातार कंसिस्टेंटली प्रॉफिट करते हैं। आप देखते ही होंगे हम लोगों के रिजल्ट्स, कॉन्सिक्यूटिव सेशंस हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, प्राइस एक्शन के साथ हेजिंग करते हैं और यही लगातार सालों से हमारा काम है सर। ठीक है, कोई लिक्विडिव चीज़ें नहीं है कि आपको दिखाया जा रहा है कि नहीं ये चीज़ें नहीं, जो आप सीख रहे हैं वो आपके लिए लॉजिकल है। आप लाइव market में कल बैठेंगे तो ये चीज़ें एक्सपीरियंस करेंगे आपके आंखों के सामने कि हाँ प्राइस वर्क एज प्राइस, जैसे सिखाया गया वैसे ही हूबहू चीज़ें आपके सामने काम कर रही हैं। ठीक है, तो यहां पर जब दोबारा मैं बिकवाली करूंगा तो मंशा साफ हो गई कि सेलर पिछली बार तो छोड़ दिया था, इस बार सेलर ओवरलैप बाय सेलिंग कर रहा है। ओवरलैप दोहराव की सेलिंग, एक बिकवाली पहले सत्तानवे से की 100 करोड़ की, आपने दोबारा प्राइस को पहुंचाया, फिर बेच के प्राइस को वहीं पहुंचा दिया। ये सेलर का एग्रेसिव बिहेवियर है। अब वो यहां चाहता है प्राइस में और डाउनफॉल। ऐसा रिसेंटली दो कंडीशन में हमको देखने को मिला सर, अभी अभी तुरंत के तुरंत की बात कर रहा हूं। एक कैंडल का फॉर्मेशन डेली टाइम फ्रेम पे ये, और रिसेंटली आज के कैंडल का फॉर्मेशन। क्या किया प्राइस ने, यहां पे लास्ट सेलिंग प्राइस है, भाव में निचले स्तर इक्यावन चार सौ पे खरीदारी आ गई, आप भाव को ले गए इक्यावन तीन सौ सत्तर पर। अरे यार अभी तो सेलर बेचते हुए आ रहा था, आप तुरंत उसके बीच में खरीदारी कीजिएगा, उसने तुरंत बिकवाली की प्राइस को दोबारा क्लोज कराया इक्यावन चार सौ सत्तर। कहां से क्लोज कराया? बावन चार सौ से। कहां क्लोज कराया? इक्यावन पांच सौ के पास। बावन चार सौ से नौ सौ पॉइंट नीचे सर, नौ सौ पॉइंट तक बायर खरीद के ले गया था। तो जितनी डिमांड पड़ी थी पूरी काट दी, जितना इंपैक्ट था पूरा काट दिया। ये एक एग्रेसिव सेलर का बिहेवियर है। जैसे ही एक ओवरलैप कैंडल्स के बाद उसके लो ब्रेक हो तो समझिए वहां से डाउनफॉल बहुत शार्प होगा। आज के session में क्या हुआ, दो session का कंबाइंड प्राइस, अगर दो ट्रेडिंग session का यहां टाइम फ्रेम रखा जाए तो प्राइस क्या कर रहा है, दो ट्रेडिंग session में प्राइस चलकर गया और इस हाई को टच करके आया। और आज की क्लोजिंग क्या कर रहा है, इक्यावन सात सौ को टच करके इक्यावन सात सौ पॉइंट की इंस्टेंट गिरावट, कहां, इसी कैंडल के हाई से, ओवरलैप सेलिंग। अब जैसे ही इन कैंडल्स के लो ब्रेक होंगे तो सेलिंग एग्रेसिव हो जाएगी। तो कल के session के लिए जब तक प्राइस इस रेंज को ट्रेड करे तब तक आप सिर्फ सेल ऑन राइज को ट्रेड करेंगे कि प्राइस राइज करे और शॉर्ट करे, प्राइस यहां से राइज करे स्विंग हाई के पास जाए शॉर्ट करे, थोड़ी गिरावट हो राइज करे शॉर्ट करे, थोड़ा और ऊपर जाए राइज करे शॉर्ट करे। इस तरीके के आपके ट्रेड प्लान होंगे। नो ट्रेडिंग रेंज के अंदर जो लोग ऑप्शन सेलिंग और हेजिंग बेहतर तरीके से कर लेते हैं उनके लिए।
ठीक है। और एग्रेसिव मोमेंटम आपको तब मिलेगा जब पचास दो सौ की ये रेंज ब्रेकडाउन होगी, तब पहला तुरंत आपका जो पहला टारगेट होगा वो होगा उनचास सात सौ, मिनिमम टारगेट बोल रहा हूँ। अगर ये ब्रेकडाउन हो गया तो ब्रेक तो उनचास सात सौ भी होगा फिर, ठीक है, ये बात तय मानिए। जब तक ये ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है, प्राइस रुका हुआ है और ये कंसोलिडेशन तीन चार session चले तो ज़्यादा बेहतर है, है ना। बायर्स चाहते होंगे मोमेंटम, तो मोमेंटम अप साइड तो है ही नहीं। ये सेलर्स का जो बिहेवियर है कि बार बार दोहराव के साथ सेलिंग कर रहे हैं, रिपीटेटिव सेलिंग कर रहे हैं, एक ही प्राइस पर दो बार उनका पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। तो ऐसा प्राइस एक्शन जब दिखता है तो ये एग्रेसिव बिहेवियर कभी प्राइस को रुकने नहीं देता। एक बॉडी साइज कैंडल के बाद लोअर विक का एक हैमर कैंडल मोमेंटम को हायर साइड पुश करता है। एक रेड बॉडी साइज कैंडल के बाद इन्वर्टेड हैमर का कैंडल मोमेंटम को डाउन साइड पुश करता है। यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं, इस कैंडल में एक बॉडी साइज कैंडल के बाद ये ओवरलैप बाइंग, यहाँ से प्राइस ने जब से ये हाई ब्रेक किया, जैसे ही प्राइस इस लो को टेस्ट करने आया तो ये खरीदारी दिखती। तो आपके लिए एग्रेसिव सेलिंग एरिया इक्यावन सात सौ और दूसरा है बावन चार सौ। जब तक ये दोनों रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं होते लॉन्ग की पोजीशंस की तरफ तो आपका माइंडसेट जाना ही नहीं चाहिए। One mindset, one time one mindset में क्या कि सिर्फ सेल ऑन राइज, और अगर एग्रेसिव बिकवाली दिखे तो एग्रेसिव पोजीशन के साथ ट्रेड करेंगे। लगभग लगभग जितनी चीज़ों को मैंने आपके सामने डिस्कस किया, लगभग लगभग सारी चीज़ें आपने समझ ली होंगी। उम्मीद है कोई डाउट नहीं रह गया होगा। अगर कोई डाउट रह गया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, या फिर डायरेक्टली आप डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम का लिंक है उससे हमसे ज्वाइन करके भी डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। अगर कोई टॉपिक या कोई भी चीज़ आप सीखना चाह रहे हो तो उसका सजेशन भी आप, अ, कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। शुभ रात्रि, धन्यवाद।